दोस्तों बात करें गेमिंग का जो कल्चर है इंडिया में बहुत तेजी से बढ़ा है, लेकिन एक चीज जो यहाँ पे इंडिया के अंदर ज्यादा पॉपुलर नहीं हो रही वो है Made in India games. देखो बात की जाए तो इंडिया में जो हम मेजोरिटी गेम्स खेलते हैं वो यहाँ पे बाहर की कंपनी बनाती है। आप देख लो टेंसेंट ने काफी सारे गेम्स इंडिया में बना के पॉपुलर कर दिए। इसके साथ ही यूएस वाले अपने गेम्स यहाँ पे बनाते हैं और भी बाहर के लोग इंडिया में जब अपने गेम बना रहे हैं और इंडिया के लोग जब इतना गेम खेल रहे हैं तो सवाल आपके मन में कभी आता नहीं है कि आखिर Made in India गेम क्यों देखने को नहीं मिलता हमें, यानी कि एक ऐसा गेम जो इंडिया में लोग खेले और इंडिया के बाहर भी वो उस नाम से जाना जाए। इस टाइप की कहानी क्या आप लोगों के मन में है? देखो चलिए आज इस वीडियो के अंदर बात करते हैं आखिर इंडिया में जो गेमिंग इंडस्ट्री वो कैसे इवॉल्व कर रही है। बात किया तो इंडिया में देखा तो दो टाइप के गेम होते हैं। एक तो जो पहले आपको गेम देखने को मिलते थे वो बहुत ही ज्यादा लो क्वालिटी के होते थे और ऐसा बिल्कुल भी मजा नहीं आता था, और कई बार ऐसा लगता था कि मौके पे चौका लगाने की कोशिश की गई, यानी कि पबजी बैन हुआ तो चलो हम फौजी निकाल देते हैं, सिर्फ हाइप का यूज कर रहे थे, लेकिन एग्जैक्टली कोर गेम अच्छा होना चाहिए, ये एक बात रहती है। लेकिन वहीं बात करें इंडिया में जो डेवलपमेंट है गेम्स का बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से हो रहा है। यानी कुछ एग्जांपल्स देता हूं। ध्रुवा इंटरैक्टिव एक ऐसी कंपनी थी जो one of the first gaming company थी इंडिया में और 90s के जमाने में शुरू हुई थी। और क्या आप लोगों को मालूम है कि वो कंपनी आज के समय में रॉकस्टार गेम्स का पार्ट है, जो हो सकता है शायद इस समय आपको gta 6 पे काम कर रहे हो। यस, एक इंडियन कंपनी रॉकस्टार गेम्स जैसी कंपनी का पार्ट बन गई। और सिर्फ इतनी बात नहीं है, अभी देखा तो कुछ ही समय पहले एक राजी गेम देखने को मिलता, और जो राजी गेम था वो एक ऐसा गेम था जिसे पूरी तरीके से इंडिया के अंदर ही डेवलप किया गया था और एक इंडी टाइटल था, यानी कि इंडिपेंडेंट टाइटल था। और देखा जाए तो उनके डेवलपर्स ने एक ऐसा हाई क्वालिटी गेम यहाँ पे बनाया कि उसे ग्लोबल लेवल पर भी रिकॉग्नाइजेशन मिली। यस, राजी गेम बहुत ज्यादा फेमस है, यहां तक की बात की जाए तो उस गेम को अवार्ड भी मिला है, best debut indie game for the game awards. Yes, यानी कि एक काफी हाई लेवल का अवार्ड जब इस एक इंडियन गेम को मिल रहा है, ये काफी अच्छी है। और खास बात बताओ इसकी क्या थी, ये थी कि ये गेम इंडिया में डेवलप हुआ था, लेकिन इंडिया के बाहर भी इस चीज को यहाँ पे खेला गया था और बाहर के लोगों ने भी इस चीज को काफी ज्यादा पसंद किया। लेकिन फिर भी हो सकता है कि आप में से काफी सारे लोग इस गेम का नाम ना जानते हो। इसके पीछे का रीजन ये कि इंडिया में जो प्राइमरली गेमिंग मार्केट है वो किस टाइप की गेम खेलता है, वो खेलता है मोबाइल बेस्ड गेम। और मोबाइल में आप लोग को पता है कोई फ्री फायर खेलेगा, कोई पबजी खेल लेगा, कोई कोई बैटल रॉयल खेल लेगा। तो हाँ, ये एक ऐसी चीज है जहां पे गेमिंग इंडस्ट्री थोड़ी अलग तरीके से हो रही है, यानी कि कुछ अच्छे गेम भी बने लेकिन वो पीसी और कंसोल तक है। मोबाइल फोन के जो गेम्स रहते हैं उनकी कहानी यहाँ पे काफी ज्यादा अलग रहती है, लेकिन हो सकता है कि फ्यूचर में कहानी बदले। इसके कुछ और अच्छे एग्जाम्पल मैं बता सकता हूँ आप लोगों को। देखो यहाँ पे ऑलरेडी एक और गेम है इंडस बैटल रॉयल, जो इंडस ऐप बाजार था उन्हीं के लोगों ने एक और गेम बनाया जो कि बैटल रॉयल टाइप का, और ताकि इंडिया के लोगों को वो चीज पसंद आए और उनको सेंटर करने के लिए बनाया गया है। खैर ये चीजें यहाँ पे काफी अच्छी है, लेकिन क्या हम लोग इंडिया वाले क्या ट्रिपल ए गेम बना सकते हैं जीटीए लेवल का? वेल, वो चीज भी यहाँ पे पॉसिबल हो सकती है। एक गेम है जो काफी लंबे समय से हाइप हो रहा है, वो है मुंबई गलीज। इस गेम के बारे में इन्होंने थोड़ी मोटी बिट्स एंड पीसेस डाले, लेकिन बोला है कि एक ओपन वर्ल्ड गेम होगा और इस गेम को के लिए उन्होंने इंस्पिरेशन ली यहाँ पे जीटीए वाइस सिटी से और उस चीज को सेटअप किया इंडिया में, यानी कि मुंबई होगा, मुंबई की गलियों में आप जाओगे और यहाँ पे आप उस गेम को एंजॉय कर सकते हो। ये चीज भी अच्छी है, लेकिन ये गेम आने वाले कुछ सालों में होगा क्योंकि इस गेम को कोई बड़ी कंपनी नहीं बना रही, एक इंडिपेंडेंट गेम होने वाले, लेकिन बहुत ही ज्यादा हाई क्वालिटी गेम होगा और हो सकता है कि इस गेम की रिकॉग्नाइजेशन इंडिया से ज्यादा बाहर भी देखने को मिले। खैर इंडिया में देखा तो गेम डेवलपमेंट बहुत अच्छे तरीके से हो रहा था और काफी सारी कंपनीज ने भी अपने गेम निकाले, लेकिन फिर भी मेन मुद्दे की बात आती है कि इंडिया में इन सबकी पॉपुलैरिटी क्यों नहीं हो पाती। देखो सबसे बड़ा एक रीजन ये है कि इंडिया में जो गेमिंग कल्चर है ना वो बहुत ही ज्यादा नया है as compare to western countries, या फिर जापान की मैं बात करूं। देखो वहां पे क्या रहता है कि लोग काफी कम एज से गेम खेलना शुरू करते हैं और वहां पर जो पेरेंट्स होते हैं कई बार उन्हें भी पता है कि यहाँ पे ऐसा करियर ऑप्शन हो सकता है और लोग उस चीज को यहाँ पे यूज करते हैं। इंडिया में क्या रहता है, गेम को खिलौने की नजर से देखा जाता है और ये एक काफी बड़ी प्रॉब्लम थी। इसलिए कभी भी इंडिया में देखा जाए तो यहाँ पे कोई भी गेमिंग कल्चर इस तरीके से इवॉल्व हो नहीं पाया। गेम पार्लर्स वगैरह यहाँ पे खुले, उन्होंने इस चीज को डेवलप किया, वहां से कुछ लोग का इंटरेस्ट जागा, वहां से कुछ लोग गेम डेवलपर बने, कुछ लोग गेम डिजाइनिंग कर रहे हैं, बहुत ही सही काम यहाँ पे हो रहा है। लेकिन फिर भी देखा तो इस इंडस्ट्री को जो इंडिया का जो टिपिकल माइंडसेट है ना वो उसको उतना ज्यादा मानता नहीं कि आप या क्या बच्चों वाली चीजें कर रहे हो, ये एक चीज है। जबकि गेम बनाना एक फिल्म बनाने से ज्यादा महंगा पड़ता है आज के समय में। क्या आपको ये बात मालूम है? यहां तक कि एक गेम को बनाने के लिए कई बार सॉफ्टवेयर रिटर्न करने पड़ते हैं, तो software engineering, game designing, animation, बहुत सारी चीजें यहाँ पे लगती हैं और देखा तो इसलिए काफी ज्यादा एक्सपेंसिव है। और इंडिया में जो कंपनीज है ना उनके पास लिमिटेड बजट होता है और लिमिटेड बजट से उन्हें यहाँ पे काम करना पड़ता है और तब भी उनके पास रिस्क रहता है। अगर ये गेम अगर वो सिर्फ इंडिया में रिलीज करेंगे तो हो सकता है कुछ लोग उसे खेले, कुछ लोग इसे पसंद करें, लेकिन वो शायद ज्यादा पैसा ना बना पाए। इसलिए अब कहानी में ट्विस्ट ये आ रहा है कि इंडिया में एक ऐसा गेम बनाया जो इंडिया के साथ साथ बाहर भी यहाँ पे ले जाए और बाहर के लोग यानी कि जो वेस्टर्न कंट्रीज यहाँ पे गेम खेलना ज्यादा पसंद किया जाता है वो लोग इस गेम को खेले और एक तरह से Indian Gaming का टेस्ट ले या फिर इंडियन कल्चर का टेस्ट ले। आप खुद ये बात जान सकते हैं कि काफी सारे ऐसे गेम्स हैं जिनका जो रेफरेंस रहता है वो इंडिया से लिया जाता है। हिटमैन के अंदर एक पूरा मिशन यहाँ पे इंडिया में सेटअप कर दिया था, अनचार्टेड द लॉस्ट लेगेसी में भी इस चीज को इंक्लूड कर दिया गया था। ऐसे काफी सारे एग्जाम्पल्स हमने देखे हैं जहां पे बाहर की कंपनियां क्या करती है, अगर वो गेम बना रही हो सोचती चलो उसमें कुछ नया मिल नहीं रहा, चलो हम इंडिया से कुछ रेफरेंस उठा देते हैं, लोगों को ये चीज पसंद आएगी। अब वो लोग इंडिया से रेफरेंस उठा रहे हैं तो क्यों ना हम लोग इंडिया में बैठ के एक ऐसा गेम बना दे जो बाहर के लोगों को पसंद है, है ना। काफी कमाल की बात। देखा है तो काफी सारे दूसरे गेम्स भी हमने यहाँ पर देखे, जैसे कि एक यहाँ पे आपका राजी गेम तो है जो कि काफी ज्यादा क्रिटिकली अक्लेम्ड गेम था। इसके साथ एक असुरा नाम का गेम है, इंडस बैटल रॉयल है, Mumbai Gullies, underworld gang wars, इस टाइप के कुछ अपकमिंग गेम्स भी आने वाले हैं। ये देखना है कि इंडिया में क्या गेमिंग कल्चर इवॉल्व होता है और जो नए गेम्स आ रहे हैं जो हैवीली प्रॉमिसिंग लग रहे हैं, खास तौर पे मैं मुंबई गलीज जैसे गेम का वेट कर रहा हूँ। अगर गेम काफी अच्छा हो तो हो सकता है कि शायद ग्लोबल लेवल पे यहाँ पे तहलका मचा दे। क्या लगता है आप लोगों को? देखो, हम जितने भी यहाँ पे गेम्स वगैरह के बारे में बात करते हैं, क्या आप लोगों को पता है काफी सारे गेम डेवलपर डिजाइनर्स इंडिया से निकलते हैं और इंडिया से बाहर जाके उनके लिए गेम बनाते हैं, यानी कि टैलेंट की कमी नहीं है, बस उसको रिकॉग्नाइजेशन नहीं मिल रहा। हो सकता है कि फ्यूचर में इंडिया में गेमिंग इंडस्ट्री भी डेवलप करें और जैसे ऐसे थोड़ी चीज़ पॉपुलर हो रही है, क्या पता इंडिया एक फ्यूचर में गेमिंग हब बन जाए, ये एक चीज़ है। लेकिन फिलहाल के तौर पे लिमिटेड कुछ ही गेम्स देखने को मिलते हैं। अब देखना है कि क्या फ्यूचर के अंदर इंडिया में क्या इंडिया का बनाया कोई मोबाइल गेम या कोई ट्रिपल ए टाइटल कब बनता है, ये एक अच्छी बात होगी देखने वाली। इसके साथ ही बात करें तो काफी सारी ग्लोबल कंपनीज ने भी इंडिया में अपना ऑफिस ओपन कर रखे हैं, जैसे यूबीसॉफ्ट का ऑफिस इंडिया में, रॉकस्टार गेम्स का भी ऑफिस है, लेकिन थोड़ा बहुत बेसिक काम ही वहां पर होता है। देखते हैं फ्यूचर में क्या रहता है। बाय द वे, आप लोगों को ये बात कैसी लगी कि फ्यूचर में कोई Made in India game आपको यहाँ पे देखने को मिले, ये बात आप मुझे कमेंट में बताना ना भूलना। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी वीडियोस देखने के लिए। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.